2019 का फ्लैगशिप फोन iPhone 11 2021 में खरीदना चाहिए या फिर इसके बदले कोई और Latest Android phone के साथ जाना चाहिए। जैसे कि दोस्तों 10 मार्च को ASUS का ROG 5 launch हो रहा है और काफी जल्दी हम लोग को OnePlus 9 series भी देखने को मिल जाएगी और उसका प्राइस भी 50,000 के आसपास ही रहने वाला है। तो गाइस कहने का मतलब है कि 50,000 के अंदर कौन सा बेस्ट ऑप्शन है, iPhone 11 या फिर कोई और Latest Android phone. तो गाइस ताकि आप लोगों को सब कुछ अच्छी तरह से समझ आ जाए तो दोस्तों आज की वीडियो में iPhone 11 को खरीदने के और ना खरीदने के दोनों के कुछ पॉइंट मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा और फिर वीडियो के लास्ट में दूंगा आपको अपने ऑनेस्ट ओपिनियन। तो ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं एंड let's begin.
Yeah, yeah, let's go.
तो पहले बात करते हैं iPhone 11 के कुछ बेस्ट फीचर्स के बारे में जिनकी वजह से ये फोन आपको 2021 में भी खरीदना चाहिए। तो यहाँ पर जो पहला पॉइंट है वो है इस फोन की बिल्ड क्वालिटी। अब क्योंकि ये एक एप्पल का फ्लैगशिप फोन है तो यहाँ पर बिल्ड क्वालिटी में कोई भी कॉम्प्रोमाइज देखने को नहीं मिलता। तो दोस्तों इस फोन में आगे और पीछे ग्लास तो देखने को मिलता ही है और साथ ही में इस फोन का जो फ्रेम है वो 7000 सीरीज एल्यूमिनियम से बना हुआ है। तो यहाँ पर दोस्तों बिल्ड क्वालिटी में कोई भी कमी देखने को नहीं मिलती। ओवरऑल फोन हाथ में पकड़ने में काफी सॉलिड फील होता है। यहाँ तक यार इस फोन का जो वेट और थिकनेस है वो भी काफी ज्यादा कंट्रोल में है। इस फोन में सिर्फ 8.3 mm की थिकनेस देखने को मिलती है और साथ ही में 194 ग्राम का वेट है। और आज भी दोस्तों इस फोन की जो बिल्ड क्वालिटी है वो ज्यादातर सारे फ्लैगशिप फोन से बहुत ही आराम से कंपेरेबल है। फिर बात करते हैं सेकंड पॉइंट की जो कि इस फोन की परफॉर्मेंस। तो दोस्तों iPhone 11 में मिलता है एप्पल का A13 bionic chip जो कि 2019 का फ्लैगशिप चिपसेट भी रह चुका है। एंड बिलीव मी दोस्तों आज भी इस फोन की जो परफॉर्मेंस है वो सारे लेटेस्ट फ्लैगशिप फोन को बहुत ही आराम से टक्कर देती है। अब ऑल्दो यार इस फोन की परफॉर्मेंस A14 मतलब कि iPhone 12 के बराबर निकलकर नहीं आती, लेकिन प्रैक्टिकली दोस्तों आपको iPhone 11 और 12 की परफॉर्मेंस में कोई बहुत बड़ा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि यार आपके आजकल के जितने भी डेली टास्क है फिर जितनी भी Gaming आप यहाँ पे करना चाहते हो वो सारी की सारी चीजें iPhone 11 भी काफी आराम से हैंडल कर लेता है। And let me tell you दोस्तों अगर आप कोई फोन सिर्फ Gaming या फिर स्ट्रीमिंग के पर्पज से ढूंढ रहे हो तो अभी के लिए दोस्तों 50,000 के अंडर iPhone 11 और Asus ROG 3 ये दो फोन ऐसे जिनको कि मैं आपको Gaming के लिए आंख बंद करके रिकमेंड कर सकता हूं। तो परफॉर्मेंस यहाँ पर बिल्कुल टॉप नॉच है और आज भी मतलब कि 2021 में अगर आप इस फोन को खरीदने की सोच रहे हो तो यार आने वाले 2-3 साल तक आप इस फोन को बहुत ही आराम से यूज कर सकते हो। फिर बात कर लेते हैं थर्ड पॉइंट की जो कि इस फोन के कैमरास। तो यार इस फोन का Camera सेटअप काफी ज्यादा सिंपल है क्योंकि दोस्तों इस फोन में टोटल 3 Camera देखने को मिलते हैं और तीनों ही Camera 12 मेगापिक्सल के हैं। पहले अगर बात करूं रियर साइड की तो यहाँ पर 12 मेगापिक्सल का प्राइमरी और 12 मेगापिक्सल का ही अल्ट्रा वाइड Camera देखने को मिलता है और वहीं पर दोस्तों इस फोन के फ्रंट में भी 12 मेगापिक्सल का Camera दिया गया है। और यार एप्पल को 2 और 2 मेगापिक्सल के डेप्थ और मैक्रो Camera यूज करने की जरूरत नहीं पड़ती। एप्पल की दोस्तों ऑप्टिमाइजेशन इतनी ज्यादा कमाल की होती है कि यहाँ पर मैक्रो से लेकर बुके तक सारे शॉट्स काफी कमाल के आते हैं। यही नहीं दोस्तों iPhone 11 के रियर साइड वाले Camera में OIS का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। और कमाल की बात तो यह है कि आप इस फोन के फ्रंट और रियर Camera दोनों से ही 4K में 60 FPS तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो, जहां पर साइमल्टेनियसली OIS भी बहुत अच्छी तरीके से काम करता है। तो 50,000 के आसपास दोस्तों अगर आपको बेस्ट Camera फोन चाहिए तो डेफिनेटली आप इस फोन को as a camera centric phone भी परचेज कर सकते हो। और अभी भी दोस्तों इस फोन में one of the best cameras देखने को मिलते हैं 50,000 के अंडर। फिर बात करते हैं फोर्थ पॉइंट की जो कि इस फोन के स्टीरियो स्पीकर्स। तो जैसा कि मैंने बताया दोस्तों इस फोन में स्टीरियो स्पीकर्स देखने को मिलते हैं जिनको कि आप ड्यूल स्पीकर भी कह सकते हो।
दोस्तों, इस फोन में स्पीकर क्वालिटी बिल्कुल फ्लैगशिप लेवल की देखने को मिल जाती है। चाहे मैं बात करूं इस फोन की लाउडनेस की या फिर म्यूजिक सेपरेशन की, तो दोनों यार यहाँ पे काफी अच्छे तरीके से बैलेंस किया गया है। यहाँ तक कि दोस्तों आउटडोर्स में भी इस फोन के स्पीकर्स काफी इनफ लाउड है एंड डेफिनेटली दोस्तों यहाँ पर जो मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस है वो काफी कमाल का रहने वाला है। फिर बात करते हैं फिफ्थ और लास्ट पॉइंट की, जहां पर मैंने इस फोन के कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स को हाईलाइट किया है। तो दोस्तों इस फोन में मिलती है I P sixty eight की रेटिंग, मतलब कि ये phone completely water and dust resistant है। वहीं पर दोस्तों ये फोन एनएफसी के साथ साथ वायरलेस चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है। हाँ, वो बात अलग है कि आपको वायरलेस चार्जर अलग से परचेज करना पड़ेगा, बट एटलीस्ट यहाँ पर एक सपोर्ट देखने को मिल जाता है। एंड लास्टली दोस्तों इस फोन में फेस आईडी भी देखने को मिल जाती है। अब देखो यार, अगर आप कोई ऑलरेडी फिंगरप्रिंट वाला फोन यूज करके आ रहे हो तो यहाँ पर डेफिनेटली आप फिंगरप्रिंट सेंसर को मिस कर सकते हो। लेकिन दोस्तों इतनी मैं आपको श्योरिटी देता हूँ कि एप्पल की फेस आईडी काफी ज्यादा सिक्योर और काफी रिलायबल होती है। और एप्पल दोस्तों प्राइवेसी को लेकर कितना ज्यादा सीरियस है ये तो हम सब ऑलरेडी जानते ही है। तो ये थे दोस्तों इस फोन के पांच ऐसे बेस्ट फीचर जिनकी वजह से ये फोन आपको 2021 में खरीदना चाहिए। और अब बात करते हैं कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में जिनकी वजह से ये फोन आपको 2021 में नहीं लेना चाहिए। एंड यहाँ पर जो पहला पॉइंट है वो है इस फोन की डिस्प्ले। तो दोस्तों इस फोन में 6.1 इंच की आईपीएस एलसीडी पैनल का यूज किया, जहां पर एचडी प्लस तक का रेजोल्यूशन सपोर्टेड है। अब देखो यार, मुझे गलत मत समझना, इस फोन की डिस्प्ले काफी बढ़िया है एंड नो डाउट दोस्तों एप्पल ने यहाँ पर one of the best IPS panel का यूज किया है। लेकिन दोस्तों टू बी ऑनेस्ट आपको इस फोन की डिस्प्ले तभी तक अच्छी लगेगी जब तक आप इस फोन को किसी और इसी प्राइस रेंज के एंड्रॉइड फोन से कंपेयर नहीं करते। और ये दोस्तों मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अगर हम इस फोन की डिस्प्ले को किसी भी इस प्राइस रेंज वाले एंड्रॉइड फोन से कंपेयर करते हैं, जैसे कि दोस्तों अगर मैं बात करूं सैमसंग एस ट्वेंटी प्लस या फिर वन प्लस एट प्रो की, तो दोनों ही फोन का प्राइस अभी के लिए फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज है। लेकिन यार सेल के टाइम पर दोनों ही फोन का प्राइस फिफ्टी थाउजेंड के आसपास आ जाता है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर iPhone 11 को इन दोनों फोन से कंपेयर किया है। तो अगर दोस्तों आप iPhone 11 की डिस्प्ले को इन दोनों ही फोन की डिस्प्ले से कंपेयर करते हो तो लेट मी टेल यू दोस्तों सैमसंग एस ट्वेंटी प्लस या फिर वन प्लस एट प्रो की जो डिस्प्ले वो काफी शार्प निकल कर आती है iPhone 11 के कंपैरिजन में। यहाँ तक कि दोस्तों सैमसंग एस ट्वेंटी प्लस में डायनामिक एमोलेड डिस्प्ले का यूज किया है, जो कि नो डाउट दोस्तों iPhone 11 की डिस्प्ले से मच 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 बेटर है। ओवरऑल दोस्तों जो कलर्स है या फिर जो ब्लैक्स है सभी कुछ हम लोग को सैमसंग एस ट्वेंटी प्लस के डिस्प्ले में ज्यादा बेटर मिलता है। यहाँ तक कि दोस्तों वन प्लस एट प्रो और सैमसंग एस ट्वेंटी प्लस दोनों ही फोन वन ट्वेंटी हर्ट्ज के डिस्प्ले को सपोर्ट करते हैं। तो यार इन छोटी छोटी चीजों की वजह से डिस्प्ले का जो एक्सपीरियंस है वो काफी बेटर हो जाता है इसी प्राइस रेंज के एंड्रॉइड फोन्स में। लेकिन दोस्तों अगर आपको पचास हजार के अंदर कोई कॉम्पैक्ट फोन चाहिए तो अभी के लिए दोस्तों iPhone 11 बेस्ट ऑप्शन है। एंड जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बोला था कि अगर आप इस फोन के डिस्प्ले को किसी और फोन से कंपेयर नहीं करते तो डेफिनेटली यार आपको इस फोन की डिस्प्ले काफी ज्यादा पसंद आने वाली है। फिर बात करते हैं सेकंड पॉइंट की, जो कि इस फोन के स्टोरेज वेरिएंट्स के बारे में। तो दोस्तों iPhone 11 का जो बेस वेरिएंट है जो कि फिफ्टी थाउजेंड में अवेलेबल है, वहां पर हम लोग को सिक्सटी फोर जीबी स्टोरेज देखने को मिल जाती है। और अगर आप इस फोन का वन ट्वेंटी जीबी वाला वेरिएंट परचेज करना चाहते हो तो उसके लिए आपको छह हजार रुपए एक्स्ट्रा पे करने पड़ेंगे, क्योंकि उस फोन का प्राइस फिफ्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज है। तो ये चीज यार थोड़ी सी देख लेना कि अगर आपको स्टोरेज का ज्यादा काम रहता है तो सिक्सटी फोर जीबी आप लोगों के लिए डेफिनेटली कम पड़ सकती है। और वैसे भी यार iPhone में मेमोरी कार्ड तो लगता नहीं है, तो स्टोरेज एक्सपेंड करने के लिए आई क्लाउड एक लौता ऑप्शन बच जाता है। फिर बात कर लेते हैं थर्ड पॉइंट की, जो कि इस फोन के three point five mm audio jack के बारे में। तो वैसे तो यार सभी को पता है कि iPhone 7 के बाद से कोई भी iPhone में three point five mm audio jack देखने को नहीं मिलता, बट स्टिल यार मैंने इस पॉइंट को इसलिए इंक्लूड किया क्योंकि अगर आप इस फोन को एज अ Gaming फ़ोन लेने की सोच रहे हो तो मेरे अकॉर्डिंग यार गेमर्स के लिए थ्री पॉइंट फाइव ऑडियो जैक काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो अगर आप इस फोन को Gaming या फिर स्ट्रीमिंग के पर्पज से परचेज कर रहे हो तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। फिर बात करते हैं फोर्थ और काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में, जो कि इस फोन की एक्सेसरीज। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि फिफ्टी थाउजेंड का जो iPhone 11 आप फ्लिपकार्ट पे देख रहे हो, वहां पर दोस्तों फोन के साथ सिर्फ और सिर्फ डेटा केबल देखने को मिलती है। और अगर आप इस फोन का डिस्क्रिप्शन पढ़ते हो तो यहाँ पर दोस्तों क्लियरली मेंशन है कि इस फोन के साथ सिर्फ आपको डेटा केबल देखने को मिलेगी और इस फोन का ईयरफोन और पावर अडेप्टर देखने को नहीं मिलेंगे। लेकिन अगर आप चाहते हो कि आपको अपने फोन के साथ पावर अडेप्टर और साथ ही में ईयरफोन भी मिल जाए तो उसके लिए दोस्तों आपको आठ हजार रुपए एक्स्ट्रा पे करने पड़ेंगे, क्योंकि इस फोन का प्राइस फिफ्टी एट थाउजेंड रुपीज है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर भी ये काफी बड़ा ट्विस्ट है, आठ हजार रुपए एक्स्ट्रा पे करने के बाद भी आपको बॉक्स में सिर्फ पांच वॉट का ही चार्जर देखने को मिलेगा। हाँ वो बात अलग है कि ये फोन एटीन वॉट तक की चार्जिंग को सपोर्ट करता है, लेकिन एज ऑलवेज दोस्तों आपको एटीन वॉट का चार्जर अलग से ही परचेज करना पड़ेगा। फिर बात करते हैं फिफ्थ और लास्ट पॉइंट की, जो कि इस फोन की बैटरी। तो दोस्तों iPhone 11 में मिलती है तीन हजार एक सौ दस एम एच की बैटरी, जो कि आपको सुनने में डेफिनेटली काफी कम लग रही होगी, क्योंकि आजकल दोस्तों चार हजार, चार हजार पांच सौ या फिर पांच हजार एम एच बैटरी भी काफी कॉमन हो चुका है। लेकिन दोस्तों अगर आप एक नॉर्मल यूजर हो जो कि Gaming काफी कम करता है, तो ये फोन दोस्तों आपको एक दिन बहुत ही आराम से लास्ट कर देगा। बट अगर आप इस फोन को हैवी Gaming के लिए परचेज कर रहे हो तो यार इस फोन को आपको दिन में दो तीन बार चार्ज करने की नौबत आ सकती है। डिपेंड करता है यार आपके फोन का यूजेज कैसा है, किस तरह से आप अपने फोन को यूज करते हो। तो दोस्तों इस फोन को खरीदने के और अवॉइड करने के दोनों के बेस्ट रीजन मैंने आप लोगों के साथ शेयर करे हैं। और अब अगर मैं बात करूं उस क्वेश्चन की जो कि मैंने स्टार्टिंग में आप लोगों को बताया था कि आज के टाइम पर आपको iPhone 11 लेने चाहिए या फिर कोई Latest Android phone, तो देखो यार इतना बोलूंगा कि फिफ्टी थाउजेंड की प्राइस में अगर आप कोई सा भी फोन परचेज करते हो, डजेंट मैटर कि वो iPhone है या फिर कोई एंड्रॉइड फोन है, तो वहां पर दोस्तों आप डिसअपॉइंट बिल्कुल भी नहीं होने वाले। तो यहाँ पर दोस्तों आपको डिसाइड करना है कि आप क्या चूज करना चाहते हो एंड्रॉइड या फिर आईओएस में से, क्योंकि यार दोनों ही प्लेटफॉर्म बेस्ट है और दोनों में ही आपको काफी सारे अप्स एंड डाउन देखने को मिलते हैं। दोस्तों अगर आप एक First time iPhone यूजर हो, मतलब कि आपके घर में किसी और के पास कोई भी एप्पल के प्रोडक्ट नहीं है, तो उस केस में यार आप थोड़ा सा कंपैटिबिलिटी इशू डेफिनेटली फेस कर सकते हो। और इसलिए दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आप कोई First time iPhone परचेज कर रहे हो तो एक वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, एक बार वो वाली वीडियो जाके पूरी देखना। और हाँ यार वो वीडियो मेरी नहीं है बल्कि मनोज सारू की है, जो कि Technology Gyan चैनल के ओनर है। तो क्या क्या इशू आप फेस कर सकते हो वो सारे उन्होंने डिटेल में एक्सप्लेन करे हैं, तो वो वीडियो दोस्तों एक बार जरूर से चेकआउट करना। तो बस यार आज की वीडियो यहीं पर खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो काफी पसंद आई होगी। और यार अगर आप लोगों को वीडियो सही में पसंद आती है तो सब्सक्राइब बटन दबाना मत भूलना, क्योंकि हम लोगों को यार दस हजार सब्सक्राइबर जल्दी से जल्दी कंप्लीट करने हैं और वो आप लोगों के सपोर्ट के बिना पॉसिबल नहीं है। तो मिलता हूं दोस्तों मैं आप लोगों से अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay safe and good bye.
I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words.